हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग। आप सभी लोगों का हमारे YouTube channel physics with Pawan Dixit पर बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज class-12 physics का चैप्टर elementary सर्किट्स का अगला टॉपिक लेकर आया हूँ, Wheatstone Bridge, जो कि ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ये अक्सर पूछा जाता है हमसे बोर्ड एग्जाम में, Wheatstone Bridge. तो चलो फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो भी फ्रेंड्स हमारे चैनल पर नए हैं वे हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे हमारे हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलो फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। Wheatstone Bridge क्या है? एक इंग्लैंड के वैज्ञानिक थे professor C F Wheatstone. England के वैज्ञानिक थे सी एफ व्हीटस्टोन। इन्होंने क्या किया, इन्होंने चार रेजिस्टेंस, एक दो तीन चार, इन्होंने चार रेजिस्टेंस, एक सेल और एक गैल्वेनोमीटर को लेकर एक विशेष प्रकार का सर्किट बनाया, जो व्हीटस्टोन सेतु के नाम से जाना जाता है। ठीक है, जो व्हीटस्टोन सेतु के नाम से जाना जाता है। इसकी सहायता से हम अननोन रेजिस्टेंस को ज्ञात कर सकते हैं। Wheatstone Bridge का मेन काम क्या है, इसकी सहायता से हम अननोन रेजिस्टेंस, अज्ञात रेजिस्टेंस को ज्ञात कर सकते हैं। ठीक है, बात करते हैं इसकी रचना क्या होती है। रचना क्या होती है, तो इसमें चार रेजिस्टेंस को लेते हैं। इसमें चार resistance P Q R S को एक क्वाड्रिलेटरल ए बी सी डी के रूप में लेते हैं। इसमें चार रेजिस्टेंस पी क्यू आर एस को एक क्वाड्रिलेटरल ए बी सी डी, ठीक है, चतुर्भुज के रूप में, क्वाड्रिलेटरल के रूप में लेते हैं। ठीक है, इसके विकर्ण ए व सी के मध्य, ए और सी के मध्य क्या करते हैं, एक सेल जोड़ देते हैं, जिसका इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स ई है। एक सेल और एक कुंजी के वन को लगा देते हैं। ये कुंजी के वन है, ये सेल है। ए और सी के मध्य एक सेल और एक कुंजी को लगा देते हैं, जबकि डायगोनल बी व डी के मध्य एक कुंजी के टू के द्वारा एक गैल्वेनोमीटर को जोड़ देते हैं। क्या करते हैं, बी और डी के मध्य एक कुंजी के टू के द्वारा एक गैल्वेनोमीटर को जोड़ देते हैं। ठीक है, हम ये जो रेजिस्टेंस हैं P Q R, P Q R, ये हमें पता होते हैं, ये हमें ज्ञात रेजिस्टेंस होते हैं। और अननोन रेजिस्टेंस है जो हमें ज्ञात नहीं है, जिसे हमें ज्ञात करना है, वो हम एस के स्थान पर रखते हैं। ठीक है, एस के स्थान पर हम अननोन रेजिस्टेंस को रखते हैं जो हमें ज्ञात करना होता है। अननोन रेजिस्टेंस को एस के स्थान पर रखते हैं। ये जो पी और क्यू हैं, ये जो अटैच्ड आर्म हैं, ये पी और क्यू आर पाने इसको पी और क्यू को हम क्या कहते हैं, रेशियो आर्म्स कहते हैं। पी और क्यू को क्या कहते हैं हम, रेशियो आर्म्स कहते हैं। ठीक है, इतनी बात क्लियर हुई। तो ये था व्हीटस्टोन सेतु, जिसकी सहायता से हम अननोन रेजिस्टेंस को ज्ञात करते हैं। और ये थी कुछ इसकी रचना, कुछ इस प्रकार से ये होता है। अब बात करते हैं इसके सिद्धांत पर, प्रिंसिपल इसका क्या है, इसका सिद्धांत क्या है। तो सिद्धांत में फ्रेंड्स इसमें इस क्वाड्रिलेटरल के चारों भुजाओं के रेजिस्टेंस को इस प्रकार से, इस फ्रेंड क्वाड्रिलेटरल की चारों भुजाओं के रेजिस्टेंस को इस प्रकार से समायोजित किया, इस प्रकार से एडजस्ट किया कि इस प्रकार से एडजस्ट किया कि इस गैल्वेनोमीटर वाली जो साइड है, इस गैल्वेनोमीटर में कोई डिफ्लेक्शन उत्पन्न ना हो, कोई विक्षेप उत्पन्न ना हो। तो इस स्थिति को हम क्या कहते हैं, शून्य विक्षेप की स्थिति कहते हैं। शून्य विक्षेप की स्थिति कहते हैं। तो इस स्थिति को हम ब्रिज की बैलेंस्ड पोजीशन कहते हैं। क्या कहते हैं, बैलेंस्ड पोजीशन। और इस स्थिति में गैल्वेनोमीटर वाली साइड में कोई भी धारा प्रवाहित नहीं होती, अर्थात इसमें शून्य विक्षेप की स्थिति प्राप्त होती है। ठीक है, शून्य विक्षेप की स्थिति में प्राप्त होती है। तो इस स्थिति में P upon Q is equal to R upon S, इस स्थिति में P upon Q in attached arm संलग्न भुजाओं के प्रतिरोधों का जो रेजिस्टेंस का जो रेशियो है, बची दो शेष संलग्न भुजाओं के प्रतिरोधों के अनुपात के बराबर होता है। P upon Q is equal to R upon S. ठीक है, तो P upon Q is equal to R upon S होता है। क्या करते हैं, जब फ्रेंड्स के मेन कुंजी के वन को दबाकर इसमें हम धारा को प्रवाहित करते हैं। इस सेल से मान लो मेन करंट आई फ्लो हुआ, आई यहाँ आया, ये जो करंट आई है बिंदु ए पर दो पार्ट्स में आई वन और आई टू में डिवाइड हो जाता है। ठीक है, ये मेन करंट आई बिंदु ए पर दो भागों में बट जाता है। आगे चलकर ये, ये धारा आई वन बिंदु बी पर और ये धारा आई टू बिंदु डी पर इन्हें पुनः दो दो मार्ग मिलते हैं। आई वन को बिंदु बी पर और आई टू को बिंदु डी पर पुनः दो दो मार्ग मिल रहे हैं। अब समझो, पहली कंडीशन है यदि पॉइंट we का voltage V B is greater than होगा वी डी, यदि बिंदु डी का पोटेंशियल बिंदु डी के पोटेंशियल से बड़ा होगा तो धारा आई वन का जो एक पार्ट है वो बी डी सी यानी गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन विक्षोभ उत्पन्न करता हुआ निकलेगा और शेष पार्ट आई टू का शेष जो पार्ट है वो क्यू से होकर गुजरेगा। यदि वी का पोटेंशियल बड़ा है, यदि V B greater than V D, तो धारा आई वन का जो भाग है, कुछ भाग बी डी सी इस गैल्वेनोमीटर वाली साइड में डिफ्लेक्शन उत्पन्न करता हुआ जाएगा, शेष भाग क्यू से गुजरेगा। ठीक है, लेकिन यदि V D is greater than V B हुआ, यानी V D is greater than V B. बिंदु डी का जो विभव है बिंदु बी के विभव से यदि बड़ा हुआ तो धारा आई टू का कुछ भाग डी बी सी यानी इस गैल्वेनोमीटर में कुंजी के टू को दबाने पर आई टू का कुछ भाग इस B D D B C से गुजरेगा, शेष एस टू से गुजरेगा। ठीक है, लेकिन इन दोनों स्थितियों के बावजूद जो तीसरी कंडीशन है कि जो वी डी बी और डी के जो पोटेंशियल हैं वो बराबर हो जाए, V B is equal to V D हो, तो इस स्थिति को हम ब्रिज की बैलेंस्ड पोजीशन कहते हैं। क्या कहते हैं? संतुलन की स्थिति कहते हैं। इस स्थिति में इस गैल्वेनोमीटर में कोई डिफ्लेक्शन, विक्षोभ उत्पन्न नहीं होता है। मेन कुंजी के वन को दबाकर धारा प्रवाहित करने पर इस गैल्वेनोमीटर वाली साइड में कोई धारा प्रवाहित नहीं होती है, इसे हम शून्य विक्षेप की स्थिति कहते हैं। इसे हम क्या कहते हैं? बैलेंस्ड पोजीशन कहते हैं। यानी सर्किट में इस ब्रिज में करंट तो फ्लो होता है, धारा तो प्रवाहित होती है, परंतु इस गैल्वेनो वाली साइड साइड पर, इस साइड पर कोई इफेक्ट नहीं डालती। जिस प्रकार पानी का जो बहाव है पुल पर कोई इफेक्ट नहीं डालता है, पुल पर कोई प्रभाव नहीं डालता है, इसलिए हम इसे क्या कहते हैं? ब्रिज। क्या कहते हैं? ब्रिज सर्किट कहते हैं। उसी प्रकार करंट तो फ्लो हो रहा है परंतु इस ब्रिज पर, इस गैल्वेनोमीटर वाली साइड पर कोई इफेक्ट नहीं डाल रहा है, तो इस स्थिति को हम क्या कहते हैं? बैलेंस्ड पोजीशन कहते हैं। इस स्थिति में होता क्या है, किन्हीं दो अटैच्ड यानी संलग्न भुजाओं के प्रतिरोधों का जो अनुपात है, रेशियो है, यानी पी अपान क्यू बची शेष दो संलग्न भुजाओं के प्रतिरोधों के अनुपात के बराबर होता है, यानी P upon Q is equal to R upon S. P upon Q is equal to R upon S, यानी बैलेंस्ड पोजीशन में, इन बैलेंस्ड पोजीशन यानी V B is equal to V D, V B is equal to V D, V B को हम लिख सकते हैं V A minus V B और वी डी को लिख सकते हैं V A minus V D, लिख सकते हैं V A minus V B, V A minus V B, इसको हम क्या लिख सकते हैं? I one P, I one P. और V A minus V D, V A minus V D को क्या लिख सकते हैं? इसमें करंट कौन सा जा रहा है? आई टू जा रहा है, तो आई टू इंटू आर, ऐसे लिख सकते हैं। दूसरी, दूसरी वी बी को बैलेंस्ड पोजीशन में V B is equal to V D, V B is equal to V D में से इस वाली साइड में क्या लिख सकते हैं, V B, V A, V B minus V C, V B minus V C और वी डी की जगह पे क्या लिख सकते हैं, वी डी माइ इसकी जगह पे V D minus V C लिख सकते हैं। V D, V B minus V C, इसमें कौन सा करंट जा रहा है, आई टू, तो आई टू क्यू, ओ सॉरी इसमें तो आई वन जाएगा ना, तो आई वन क्यू, यहाँ से करंट ये आई वन तो जाएगा इसमें, ये आई वन और इस वाली साइड से आई टू, तो I one Q is equal to V D minus V D minus V C, इस वाले में कौन सा करंट जाएगा, आई टू और इसमें आई वन, तो I two S. Equation second. इन दोनों इक्वेशनों को क्या कर देते हैं हम आपस में डिवाइड कर देते हैं। Divide first upon second, तो I one P upon I one Q, I two R upon I two S, ये आई वन आई टू कट जाएंगे, यानी P upon Q is equal to R upon S, P upon Q is equal to R upon S. यही हमारा व्हीटस्टोन ब्रिज का सिद्धांत है। इसकी सहायता से हम क्या करते हैं, अननोन रेजिस्टेंस को ज्ञात कर सकते हैं, यानी बैलेंस्ड पोजीशन में इन संलग्न भुजाओं के प्रतिरोधों का अनुपात शेष दो बचे संलग्न भुजाओं के प्रतिरोधों के अनुपात के क्या होता है, बराबर होता है। P upon Q is equal to R upon S. ठीक है, तो इस वीडियो में इतना ही रखेंगे व्हीटस्टोन ब्रिज। मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक पढ़ाई करते रहिए। Good night.